आज हम जर्मनी के एकीकरण का द्वितीय अध्याय पूर्ण करेंगे। जर्मनी के एकीकरण का कार्य प्रशा के नेतृत्व में हुआ। प्रशा का शासक विलियम प्रथम एकीकरण के कार्य को पूर्ण करने में सक्षम था और उसने अपना चांसलर ओटोहान बिस्मार्क को बनाया। बिस्मार्क हीगल के विचारों से प्रभावित था। उसका यह मानना था कि जर्मनी का एकीकरण तभी संभव होगा जब जर्मनी सैन्य दृष्टिकोण से मजबूत होगा। इसके लिए बिस्मार्क ने जर्मनी में अनिवार्य सैन्य सेवा लागू कर दी। सैनिकों को आधुनिक रूप से प्रशिक्षित किया गया, उन्हें आधुनिकतम अस्त्र शस्त्र उपलब्ध कराए गए। इसके बाद जब जर्मनी की सैन्य क्षमता मजबूत हो गई तो उसने आयरन और ब्लड की नीति अपनाई और इसके तहत उसने तीन देशों के साथ युद्ध किया। पहले डेनमार्क के साथ अठारह ईस्वी में, दूसरा युद्ध ऑस्ट्रिया के साथ और तीसरा युद्ध फ्रांस के साथ युद्ध किया। इन तीनों युद्धों में बिस्मार्क ने अपनी सैन्य क्षमता का परिचय तो दिया ही दिया, बल्कि कूटनीति का भी परिचय दिया। सबसे पहले डेनमार्क के साथ अठारह में युद्ध हुआ। इस युद्ध का आधार दो क्षेत्र था जिसमें जर्मन बहुसंख्यक थे और डेनमार्क के नियंत्रण में थे। ये क्षेत्र थे हॉल्स हॉल्सविक, हॉलस्टीन और सेल्सविक। इस युद्ध में ऑस्ट्रिया को उसने मिला लिया था और जब युद्ध आरंभ हुआ तो ऑस्ट्रिया और प्रशा की सेना ने डेनमार्क को पराजित कर दिया। युद्ध के बाद जो क्षेत्रीय बंटवारा हुआ, उस बंटवारे में हॉलस्टीन का क्षेत्र ऑस्ट्रिया को प्राप्त हुआ और सेल्सविक का क्षेत्र प्रशा को प्राप्त हुआ। और यहीं से ऑस्ट्रिया के साथ युद्ध की भूमिका भी तैयार हो गई, क्योंकि हॉलस्टीन ऑस्ट्रिया से काफ़ी दूर था और उसमें जर्मन जनसंख्या थी। तो ऑस्ट्रिया के साथ युद्ध करने से पहले बिस्मार्क ने कूटनीति का परिचय दिया और उसने इंग्लैंड और फ्रांस को अपने पक्ष में मिला लिया। और इसके बाद हॉलस्टीन के मुद्दे पर फ्रांस फ्रांस और इंग्लैंड को एक तरफ अपने पक्ष में करने के बाद उसने ऑस्ट्रिया पे कब्ज अधिकार करने के लिए युद्ध किया। यह युद्ध अठारह ईस्वी में हुआ और युद्ध के दौरान सेडोबा में निर्णायक लड़ाई हुई। इस लड़ाई में ऑस्ट्रिया की पराजय हुई और हॉलस्टीन पे प्रशा का अधिकार हो गया। इसके बाद तृतीय और निर्णायक युद्ध फ्रांस के साथ हुआ। फ्रांस के साथ युद्ध का आधार स्पेन में उत्तराधिकार का प्रश्न था और यह युद्ध 1870 ईस्वी में आरंभ हुआ।
और युद्ध के दौरान 1870 ईस्वी में निर्णायक लड़ाई सेडॉन में हुई। सेडॉन के युद्ध में फ्रांस पूरी तरीके से पराजित हुआ और अंततः 1871 ईस्वी की फ्रैंकफर्ट संधि के द्वारा जर्मनी का एकीकरण पूर्ण हुआ। इस तरह अंतर्राष्ट्रीय मानचित्र पर जर्मनी नामक एक शक्तिशाली राज्य का उदय हुआ। जर्मनी जो कल तक 300 छोटे-छोटे राज्यों में विभक्त था, अब एक हो गया और अंतर्राष्ट्रीय मानचित्र पर यूरोपीय महादेश में एक नए राज्य जर्मनी का उदय हुआ और 1871 ईस्वी में एक और जर्मनी का एकीकरण पूर्ण हुआ तो दूसरी ओर इटली का भी एकीकरण पूर्ण हुआ। तो आज आपके जर्मनी के एकीकरण का जो चैप्टर था वो समाप्त हुआ। चलिए घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए और सुरक्षा के जितने भी नियम हैं उनका पालन कीजिए। धन्यवाद।